नमस्का दोस्तों बहुत-बहुत सुवागत हैं आप सभी का स्पोर्ट्स टाइगर में क्रिकेट की दुनिया ने एक ऐसे शक्स को खो दिया है जो कि फिर्की का फनकार था जिसके सामने बल्लेबास थर-थर कामते थे वो अब हमारे बीच में नहीं है यहां शेन वॉन की हम यहां बात करने हैं पावन साल की उम्र में उनका निधन हुआ है लेकिन निधन क्यों हुआ? किस प्रकार? उपरेशन श्रेट जो कि लगातार फिलाहल चर्चा में बना हुआ है लगातार लोग जो हैं ट्विटर पेस, सोशल मीडिया पेस उपरेशन श्रेट के बारे में लगातार बात कर रहे हैं और मौत की वज़ा जो शेमोन की हुई है उसको लेके पड़ा डिबेट फिलाहल चल रहा है पताएंगे आपो कि क्या था ये उपरेशन श्रेट लेकिन उससे पहले स्पोर्ट स्टैगर को अभी तक आपने सब्स्राइब नहीं किया है तो फड़ा फट चैनल को सब्स्राइब कर लीजिए साथ इसाथ नोटिफिकिशन गंटी को जरूर प्रेस करिए जब भी हम लाइब हैं जब भी हमारा वीडियो अप्लोड हो सबसे पहले आप तक पहुचे चलिके आप आपको बताते हैं कि दरहसल शेन वॉन की बृत्तियों को लेके जो बड़ा डिबेट फिलहाल चल रहा है सोशल मीडिया पे वो यह है कि भाईया यह ओपरेशन श्रेड जिसको लेके एक पोस्ट 28 फेबरी को शेन वॉन ने डाला था जहाँ पे एक पुरानी तस्वीर उन्होंने सांजा करी थी जिसको लेके क्या अप्शन में लिखा गया था कि मैं वापिस से इसी फिजीक में लोटना चाहता हूँ जुलाई तक का वक्त मेरे पास है यानि तकरीबन तकरीबना मांगे चले की चार से पांच मेरे का वक्त वो खुद को दे रहे थे इसी शेप में आने के लिए और कहीं न कहीं ये इक इनका गोल आप कह सकते हैं क्योंकि फ्यूचर में फॉल्फिल करना चाहते थे लेकिन इन सब की बीच में क्या मेडिकल लाप्स के कारण कुछ ना कुछ हुआ ये बड़ा सवाल है क्योंकि जब आप एक गोल की बीचे भागते हैं मिशन की बीचे भागते हैं प्रशली जब आपके शरीर से जुड़ा हुआ तो काफी चीज़ें हमने देखी हैं शेन वान की जिंदगी में ये एक मिशन की तरफ तो इशारा करता है कि वो बापिस से पुराने अवतार में आना चाहते थे लेकिन इससे पहले भी कई बार शेन वान जो हैं इस प्रकार चीज़ों के साथ एसोसियेट होते हुए नजर आए हैं पड़ा ही ट्राजिक आप कहा सकते हैं कि फिलाल ये खबर जब आई तो शायद हम सभी लोग तब से ही सकते में एक शौकिंग निउस हम सभी के लिए खबर बन गई थी ये पोस इसलिए भी महत्पून बन जाता है क्योंकि वेट लॉस को लेगे बड़े ही जादा सीरियस थे शेन वॉन इससे पहले भी कहीं बार वेट रूस करने के लिए वो बहुत कुछ करते थे exercise के साथ-साथ कई बार उन्होंने ऐसी दवाईयां लिए जो कि शायद बाद में उनको affect करने लगी थी high blood pressure का भी उनको जो है एक-एक सबसे बड़ा disease आप कहा सकते हैं कि बताया जा रहा था और कहीं न कहीं वो एक छोटी-छोटी चीजने तिनी बड़ी बंती चली गई कि अब वो पुरानी शेप में आने के कारण क्या कुछ ऐसा तो नहीं कर रहे थे कि जिसकी वज़े से उनकी मौत हुई है ये बड़ा सवाल है इस पे जैसे बड़े development सायंगे सबसे पहले आपको स्पूर्ट स्टैगर पे हम बताएंगे कि क्या operation shred इसकी वज़े से तो कहीं शेन वान की मृत्ती नहीं हुई ये बड़ा सवाल है जो कुछी दिनों में बता लग जाएगा वीडियो पसंद आएगर जरूर लाइक कीजिए शेर भी से जरूर कीजिएगा फिलहाल हमें जादत दीजिए और बरशुक्रे